Hello and welcome to my channel. मैं रोहित यार स्वागत करता हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल ROHIT KI KAKSHA में। तो जैसा कि हम लोगों ने प्रॉमिस करके रखा था कि झारखंड में बच्चों की लेवल से लेके मीन्स स्कूल से लेके पीएचडी लेवल तक के जितने भी कॉलेजेस हैं मिनिममली झारखंड को तो सबसे पहले हम लोग टारगेट में लेंगे। मीन्स झारखंड में हर एक कॉलेजेस के रिव्यूज मैं आपको बताऊंगा, चाहे वो बेसिक लेवल से हो और आगे लेवल तक। जैसा कि मैंने नाम लिया स्कूल लेवल से लेके पीएचडी लेवल, तो इसमें इंजीनियरिंग आ जाती है, आपकी पॉलिटेक्निक आ जाएगी, मेडिकल आ जाएगी, ग्रेजुएशन की आ जाएगी, बीएड आ जाएगी, सब कुछ आ जाएगा। उस कड़ी में हम लोगों ने कुछ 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 कॉलेजेस के साथ टाई अप किया, उनके से बातें की, उनसे उनका रिव्यूज लेने की कोशिश की। तो बहुत सारे कॉलेजेस का हम लोगों ने दिया। अभी तक एक स्कूल का रिव्यू दिया है, अभी दो तीन स्कूल से और बातें हो रही हैं, कुछ दिन में उनकी भी जाके रिकॉर्डिंग कंप्लीट करके वीडियो आपको देखने को मिलेगी। और देखिए college review जानते हो बहुत कोई बनाता है, लेकिन एक इंटरेस्टिंग वे में बनाना एक बहुत ही कला है, एक अलग। देखिए आपको वेबसाइट से आप पता कर सकते हो, गूगल से पता कर सकते हो, दस लोगों से पता कर सकते हो कि पढ़ाई लिखाई कैसा हो रहा है, लेकिन एक, एक तरीका से उसको रिप्रेजेंट करने का कला ही अलग है। तो मुझे वो कला दिखाने में बहुत अच्छा लगता है, मुझे मजा आता है कि कोई स्कूल रिव्यू जाके बनाना, उसको रिकॉर्ड करना, उसको अच्छे से रिप्रेजेंट करना, फिर कोई कॉलेजेस के बारे में बताना। तो ये college review है YBN university Ranchi में है, ठीक है। तो उसके बारे में पूरा डिटेल में है, ज़्यादा डिटेल में डिटेल में है, लेकिन आपको डिटेल के लिए उतना देर रुकना नहीं पड़ेगा। मीन्स आपको आधा घंटा देने की समय जरूरत नहीं है, नहीं पंद्रह मिनट, दस मिनट से बारह मिनट आपको लगेगा, जिसमें हम लोग आपके मेन चीजें आपको क्या बता देंगे कि कौन से कोर्सेज यहाँ पे होते हैं। मतलब यहाँ पे स्कूल लेवल के कोर्सेज से लेके आपको यहाँ पे पीएचडी रिसर्च फेलोज तक के कोर्सेज यहाँ पे मिल जाएंगे, उनकी fees structure क्या है, फिर प्लेसमेंट कैसा है, कॉलेजेस का टाई अप्स कैसा माहौल है, मैनेजमेंट कैसा है, ये सब जानना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते रहेंगे, आपको मैं, मैं दिखाऊंगा कॉलेज की वेबसाइट के बारे में, फिर क्या क्या डिटेल्स उनके बारे में, क्या डिग्री रियली में सही अच्छा है, कॉलेज है भी कि नहीं है, क्या सिर्फ नाम की डिग्री दे देता है या बात खत्म, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो बहुत बड़ा है, YBN university नामी यूनिवर्सिटी है। तो चलिए देखते हैं आगे बढ़ते हुए वीडियो में।
तो गाइज ये इनकी वेबसाइट है, तो वेबसाइट में आप साफ साफ देख सकते हो यार, ये तो आप भी गूगल में सर्च कर सकते हो, बट मैं कुछ कुछ चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस करूँगा, जैसे कौन कौन से सबसे पहले ज़्यादा समय बर्बाद ना करते हुए, क्योंकि आपको मैंने बोल के रखा दस से बारह मिनट में मैं आपका ख़त्म कर दूंगा। तो सबसे पहले डिपार्टमेंट्स यहाँ कौन कौन से हैं, school of legal studies law पे, मेडिकल साइंसेस पे, नर्सिंग पे, फार्मेसी पे, एजुकेशन में B L, B A, D L Ed ये सब भी होता है। एग्रीकल्चर साइंस पे भी है, एनिमल हस्बेंड्री है, मतलब आपका एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग पे भी आपके यहाँ पे कोर्सेज मिल जाएंगे, आपको फॉरेस्ट्री वेटनरी कोर्सेज भी मिल जाएंगे। इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी मीन्स आपको डिप्लोमा और इंजीनियरिंग के भी मिल जाएंगे। School of journalism and mass communication, school of computer science and IT means BCA, MCA, DCA ये सब आपको मिल जाएगा। लाइब्रेरी साइंस पे भी मिल जाएंगे। Paramedical science means A N M, G N M के भी कोर्सेज हैं। आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज़ के मीन्स ग्रेजुएशन के कोर्सेज हैं। स्कूल ऑफ साइंस भी कोर्सेज यहाँ पे अवेलेबल है, मीन्स पूरा भरा पड़ा है YBN university. फिर उसके बाद इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट तो जो नॉर्मली है, ये तो कुछ इसमें बूस्ट करने वाली बात ही नहीं है, मतलब दिखाने वाली बात ही नहीं, क्योंकि अगर वो कोर्स ये फीस ले रही है तो ये तो कॉलेज की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती बनती है कि वो नॉर्मल अच्छी सी लाइब्रेरी दे जहाँ पढ़ने की जगह हो, कंप्यूटर फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, मेडिकल फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, कैफेटेरिया होना चाहिए जहाँ कैंटीन जिसे हमें बोलते हैं, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ कोई अगर दूर से आ रहे हैं तो, residential accommodation means hostels, wifi campus तो देना ही है भाई, अब तो सब कॉलेजेस दे रहे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट की का क्यों ना हो। तो ये उनका भाई वेबसाइट है, total hundred acres of campus, उनकी 25 डिग्री प्रोग्राम्स वो दे रहे हैं, 200 फैकल्टी एंड साइंटिस्ट है, मतलब यहाँ पे डॉक्टरेट प्रोग्राम्स भी होते हैं, ठीक है। तो मीन्स यहाँ पे वो सीन है यहाँ पे। तो ये सब आपको बता के कोई फ़ायदा नहीं है, वाइस चांसलर का क्या मैसेज है यार, सब तो अपने कॉलेज के बारे में अच्छा ही बोलेंगे कि हाँ भाई ठीक है। अब डिपेंड करता है कि हम लोग प्रॉपर तरीका से आपको सही से रिव्यू दें। कॉलेज एफिलिएटेड है, इसकी चिंता बिल्कुल नहीं करनी है, रिकॉग्नाइज्ड है कॉलेज भाई, एनसीटी से भी है, आपकी आपका टेक्निकल एजुकेशन का भी है, लॉ का फिर तो अपना जो उनका बोर्ड है उनसे अपना है, फिर मेडिकल बोर्ड्स का भी है। तो अगर आप इतने सारे कोर्सेज चला रहे हैं तो ऑब्वियस है कि आपको बिना एफिलिएशन के तो आपके चलने दिया नहीं जाएगा। तो एफिलिएशन है। प्लेसमेंट्स का क्या सीन है भाई, प्लेसमेंट में कंपनीज यहाँ पे तो वेबसाइट में मेंशन है कि हाँ भाई प्लेसमेंट एंड रिक्रूटमेंट होता है, R pharma, Redison, Ranbaxy, Religare, Sharda hospital, Star News means mass communication वालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है और बहुत अदर अदर ब्रांचेस के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। Sun Pharma, ten Hindustan Unilever Unilever limited, ये भी बहुत अच्छी बात है। वाई बी एन न्यूज़, ये तो लगता है कि इन्हीं का चैनल है, बट अब क्या है तो मुझे मैं नहीं जानता इसके बारे में पूरा डिटेल में। कंट्री वाइड अब आगे बहुत सारे हैं, वो तो बहुत धीरे धीरे चल रहा है अपोलो हॉस्पिटल्स, तो ये तो बहुत अच्छी बात है। अब मैं आपको कुछ कुछ चीज़ें आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले इंपॉर्टेंट है फीस स्ट्रक्चर, ठीक है। फीस स्ट्रक्चर आपका एकदम रिवाइज्ड है भाई 2020-21 वाला सेशन के लिए, और अभी भी एडमिशन चल रहे हैं, तो अगर आपको है मन तो आप ले सकते हो, क्योंकि अभी B H M S, B D S के अभी भी स्पेशल राउंड ऑफ काउंसलिंग की आई हुई है झारखंड में। तो अगर आपको रांची में है ये, ठीक है, तो अगर आपको एडमिशन्स लेने का है भाई आप इच्छुक, तो आप हमें भी Instagram पे मैसेज कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप डायरेक्ट कॉलेज का तो नंबर आपको अभी भी स्क्रीन में दिख रहा है, तो आप उन्हें भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो, ठीक है। और आप देख सकते हो बी एच एम एस के कोर्सेज हैं, अगर कोई बच्चों को लेना है भाई, देखिए फीस आपके आंख के सामने स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, फिफ्टी थाउजेंड पर सेमेस्टर है, एडमिशन फीस सिक्सटी फाइव थाउजेंड लिया जाएगा, ठीक है, एडमिशन टाइम में, ठीक है। और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो नॉर्मल है ten plus two with P C B और ड्यूरेशन साढ़े चार साल का, तो आप जान रहे हो। फिर अगर आपको bsc nursing करने का है भाई चार साल का, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो, इसकी फीस स्ट्रक्चर यहाँ भी है, इंक्लूडिंग फूडिंग एंड लॉजिंग इसमें ऐड है, ठीक है, इस वाले केस में bsc nursing में, फिर post basic bsc nursing में, जीएनएम के कोर्सेज में, जीएनएम एएनएम के कोर्सेज में, ये प्रॉपर आपका यहाँ पे सब कुछ फीस स्ट्रक्चर दिया। डी फार्मा, बी फार्मा अगर आपको करना वो भी कोर्सेज है, B Ed, B Ed, D El Ed के भी कोर्सेज यहाँ पे दिए हुए हैं, उनके भी फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे एप्लीकेबल है।
Agriculture science and animal husbandry में आप देख सकते हैं BSc agriculture, MSc agriculture, diploma in agriculture, वो भी आपका फीस यहाँ पे मेंशन है। इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी में जैसे डिप्लोमा करना है या फिर आप लेटरल एंट्री डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाहते हो या बीटेक या बीटेक लेटरल एंट्री में या एमटेक भी करना चाहते हो तो यहाँ पे ये अवेलेबल है विद फीस स्ट्रक्चर यहाँ पे मेंशन है। अब ब्रांचेस कौन कौन से इंजीनियरिंग से रिलेटेड, तो computer science, electrical, information technology, civil, electrical and EC and mechanical, मतलब छः से सात ब्रांचेस यहाँ पे अवेलेबल है। School of journalism, mass communication के भी कोर्सेज यहाँ पे बीजीएमसी, एमजेएमसी, ठीक है, मास्टर्स डिग्रीज के भी कोर्सेज हैं। फिर आईटी सेक्टर से रिलेटेड जो कंप्यूटर साइंस से कोर्सेज हैं, DCA, BCA, MCA, BSc information technology, MSc information technology, PGD, PGDCA, ठीक है, यहाँ पे हर एक तरह के कोर्सेज हैं विद फीस स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा रहा हूँ। फिर उसके बाद आपका स्कूल ऑफ लाइब्रेरी साइंस से भी आपका रिलेटेड कोर्सेज हैं। फिर पैरामेडिकल साइंस से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज हैं, बहुत ही सारे कोर्सेज, आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटीज से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज हैं, स्कूल ऑफ साइंस से रिलेटेड बहुत सारे कोर्सेज हैं, ठीक है। कॉमर्स एंड मैनेजमेंट से related B com, B B A, M com, M B A भी है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो योगा एंड बाप रे बाप, मतलब सोचते रह जाओगे, बहुत सारे कोर्सेज इनके, ओ हो हो, मतलब बहुत ज़्यादा ही है यार, बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। हॉस्टल फैसिलिटीज़ हैं, आप लेना चाहो तो आप बिल्कुल ले सकते हो, ठीक है। अब मैं, मेरे ख्याल से मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि भाई मैं आपका ज़्यादा समय नहीं लूँगा, मैं बाकी यूट्यूबर्स की तरह आपको झूठ मूठ का घुमाते नहीं रहूँगा पंद्रह बीस मिनट तक एक ही बात पे। सिंपल सा बात है, फीस स्ट्रक्चर मैंने आपको दिखाया, कोर्सेज कैसे हैं, कॉलेज लेने लायक है, ठीक है। अगर आपके, आपको एक नॉर्मल सा, आपको ज़्यादा दूर जाना नहीं है, अगर आप झारखंड में ही रह के पढ़ना चाहते हैं इन सब कोर्सेज़ को, क्योंकि ऐसे बहुत ही कम यूनिवर्सिटीज़ होते हैं जहाँ पे इतने सारे कोर्सेज एक ही जगह पे आपको इकट्ठे मिल जाएं, ठीक है। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि कॉलेज बहुत ही अच्छी है और ये भी नहीं मैं बोल रहा हूँ कि कॉलेज बहुत ही बुरी है, ठीक है। आपको झारखंड में रह के एक नॉर्मल फीस पे रह के अगर पढ़ने की इच्छा है, आपका ये साल बर्बाद जा रहा है, तो आप ऑब्वियस है कि आप स्कूल में या इस यूनिवर्सिटी में आप दाखिला ले सकते हैं। और अभी भी एडमिशन चल रही हैं दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए, तो आप रह सकते हैं। दो हज़ार स्टूडेंट्स अभी तक ऑन कैंपस हॉस्टल सीट्स में रह रहे हैं अभी भी, ठीक है। फाइव मिलियन स्क्वायर फीट का बिल्डिंग है, मतलब काफ़ी बड़ा यूनिवर्सिटी है, नामी यूनिवर्सिटी है, ऐसा बात नहीं है। अब देखिए कोई भी यूनिवर्सिटी अगर बड़ा होगा तो उसके नाम में थोड़ा बहुत दाग लगना ही है कि भाई यहाँ ये नहीं हो रहा, वहाँ ये नहीं हो रहा है। देखिए ये सब चीज़ें होती रहती हैं। अब ये कोई नहीं बोल सकता कि यूनिवर्सिटी फेक है, ठीक है। फेक अगर रहता तो भाई इसको ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाता और ये चीज़ सबको पता होती। फेक होता तो इतना बड़ा यूनिवर्सिटी इतने सारे कोर्सेज को मैनेज नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये बात सिंपल सी है। आप आपको मैं प्लेसमेंट्स के बारे में आपको जानना है तो मैं प्लेसमेंट के बारे में कुछ ऐसा कुछ है नहीं, आप इंडस्ट्रियल विजिट में भी जाके आप कुछ देख सकते हैं। वैसे नॉर्मल सी बातें जो मैंने आपको दिखाया, कौन कौन से कॉलेजेस हैं यहाँ पे जो आ चुके हैं, जैसे Axis bank, Cadila, Dainik Jagran, doctor Lal path labs, F C I के भी कंपनीज आ चुके हैं, फोर्टिस हॉस्पिटल यहाँ से आ चुके ले जा चुका है यहाँ के स्टूडेंट्स को, क्योंकि इतने सारे डॉक्टर्स के कोर्सेज है। देखिए बीबीसी न्यूज़ में यहाँ पे प्लेसमेंट हुआ है, लेकिन ये पूरे वेबसाइट या फिर अदर भी कोई भी वेबसाइट जब छान मारोगे तो यहाँ ये नहीं पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट्स का एक आंकड़ा नहीं पता चलेगा कि कितने स्टूडेंट्स का यहाँ से प्लेसमेंट हुआ है, हाईएस्ट पैकेज क्या है, एवरेज पैकेज क्या है, लोएस्ट पैकेज क्या है। मैं बहुत अलग अलग वेबसाइट भी छान मारा था, जैसे कॉलेज दुनिया डॉट कॉम में, वहाँ भी ऐसा कुछ खास मिला नहीं मुझे। दो हज़ार सत्रह में बनी हुई यूनिवर्सिटी है।
Career three sixty dot com भी मैंने देखा तो वहाँ भी कुछ ज़्यादा कुछ पता नहीं चला मुझे इस बारे में। तो मैं यही बोलूँगा कि अगर आपको नॉर्मल फीस में लेके पढ़ना है तो आप ये फीस स्ट्रक्चर का स्क्रीनशॉट लेते चलिए, आपका काम बन जाएगा। बट अगर आपको कोई अच्छे कॉलेजेस में एक बार फिर से ट्राई मारना है, सरकारी कॉलेजेस में ट्राई मारना है, तो आप एक साल ड्रॉप लेके कर सकते हैं, क्योंकि तीन चार महीना में आप सारे एग्जामिनेशन कंपटीशन के अब हो जाएंगे बहुत ही जल्दी। तो इस वीडियो में इतना ही है। मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि 10 से 12 मिनट के अंदर मैं आपको ये वीडियो ख़त्म कर दूंगा, ताकि आपको एक नॉर्मल एक रिव्यू मिल जाए, समझ में आ जाए कि आपको इस कॉलेज में जाना है या नहीं जाना है, ठीक है। आगे आपको बहुत सारे कॉलेजेस आपको दिन प्रतिदिन देखने को मिलेंगे, स्कूल्स के बारे में, पीएचडी के बारे में कि टॉप पीएचडी कॉलेजेस कौन कौन से हैं झारखंड में, फिर बहुत सारे अदर अदर कॉलेजेस जो हमसे आज तक छूटे हुए हैं, बहुत सारे मेडिकल कॉलेजेस के बारे में आज तक कोई रिव्यू नहीं दिया, वो अब हम देंगे। मतलब हम लोग वो करेज दिखाएंगे, व्यूज़ आए चाहे नहीं आए उससे हमें मतलब नहीं है, हम आपको दे देंगे, क्योंकि हमें पता है कि आगे काउंसलिंग में आपको जरूरत पड़ेगी उन सब कॉलेजेस के बारे में जानने में। तो मिलता हूँ आपसे आगे के वीडियो में, तब तक के लिए आप हमें सपोर्ट करते रहिए, वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दूसरों को भी बताइए कि इस चैनल में बहुत सारे कॉलेज रिव्यूज़ बनाए हुए हैं पहले से। आप हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देखिए, आपको बहुत सारे कॉलेज रिव्यूज मिलेंगे। तब मिलता हूं आपसे आगे के वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सेफ रहें एंड सुरक्षित रहें। Thank you.